नमस्कार, जय गुरुजी, जय माता दी, राधे राधे। आप सभी लोग कैसे हैं? कैसा है मेरा यूट्यूब का पूरा परिवार? एक तारीख को जो मैंने आपको रेमेडी दी थी सिनेमन वाली, उम्मीद है आप सभी लोगों ने ज़रूर की होगी। किसी कारणवश अगर आप भूल गए हैं तो अगले इतवार को भी वो कर सकते हैं, उतनी ही सफलता इतवार को करने से मिलेगी आपको। पिछली वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप सभी लोगों ने मेरा हाल चाल जानना चाहा, उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रिया करती हूँ और मैं अब पहले से बहुत बेहतर हूँ। पिछले महीने काफ़ी सारे लोगों ने मुझे बोला कि उनकी भी तबीयत ठीक नहीं रही, क्योंकि जो अगस्त का महीना होता है वो अक्सर बारिशों का महीना होता है। सावन के महीने में बारिश होती है तो कई बार क्या होता है कि हम जब लोग बाहर जाते हैं तो हमारे कपड़े, हमारे जूतों के साथ बहुत सारी नेगेटिविटी भी हमारे घर में आ जाती है और ये नेगेटिविटी कभी-कभी हमारी हेल्थ इश्यूज दे दे जाती है, कभी-कभी हमारे रिलेशंस में प्रॉब्लम कर जाती है। तो आज मैं आप सभी लोगों के लिए एक खास उपाय लेकर आई हूँ इस रेमेडी के द्वारा कि आपकी हेल्थ भी ठीक होगी, आपके रिलेशंस भी ठीक होंगे और आपके घर में अगर किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी आ गई है तो वो जल्दी ही दूर हो जाएगी। आज मैं आपको नमक और नींबू से करने वाला उपाय बताऊंगी। नमक हर किसी के घर में होता है, नींबू हर किसी के घर में होता है। तो अगर हम चाहते हैं कि अपनी लाइफ से नेगेटिविटी को जल्दी से जल्दी दूर करें तो सभी लोगों ने ये उपाय किसी भी शनिवार या मंगलवार को करना है। करना क्या है, आपने एक कांच की शीशी में नमक लेना है, दूसरे कांच की शीशी में सबसे पहले आपने नींबू रखना है और नींबू के ऊपर इस प्रकार से आपने नमक डालना है, जो कि नमक जो है वो पूरा कवर हो जाए। इसमें अब आपको नींबू नज़र नहीं आ रहा, देखने में लगेगा कि सिर्फ नमक है। अपने घर की मेन डोर के कॉर्नर में, बिल्कुल कॉर्नर में आप इसको रख सकते हैं। और अगर आपको लगे कि वहाँ रखने की जगह नहीं है तो आप अपने घर के किसी भी डायरेक्शन के कॉर्नर में रख सकते हैं। वो भी अगर आपको लगे कि कोई लोग देख लेंगे, क्या क्वेश्चन करेंगे, क्या पूछेंगे या घर में कोई मानेगा नहीं, तो इसको आप अपने बाथरूम में, वॉशरूम में भी रख सकते हैं। ऐसा करने से एक हफ्ते के अंदर अंदर जो नेगेटिविटी होएगी ये मॉइस्चर बन जाएगा और नेगेटिविटी सारे घर की इसमें आ जाएगी। अगले शनिवार को सबसे पहले इसको फेंक दीजिए। अगर आप बाहर के डस्टबिन में फेंकते हैं, यानी कि जो रोड्स के ऊपर डस्टबिन होते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप अपने घर के डस्टबिन में भी डाल सकते हैं। ऐसा करने से आपकी नेगेटिविटी जाएगी। अगले शनिवार दोबारा इसको रिपीट ज़रूर करें। इस उपाय करने से आपको एक चीज़ का खास ध्यान रखना है, नींबू बिल्कुल बेदाग होना चाहिए और आधा कटा हुआ नींबू आपने इस कटोरी में डालना है।
उसके बाद बात करती हूँ दूसरे उपाय की। आपने लिया नमक, इस नमक को एक मुट्ठी में रख कर आप बैठ जाइए। जैसे आपने ये नमक लिया, अपने हाथ में लिया और इसको बंद करके आप पाँच मिनट के लिए बैठ जाइए और अपने मन में सोचिए कि मुझे किसी की भी नज़र लगी है या मेरे मन में जो भी नेगेटिव विचार आ रहे हैं या कुछ भी ऐसा नेगेटिव मेरी लाइफ में होने वाला है या चल रहा है, वो ये सारा का सारा इस नमक में आ जाए। और इस नमक में आने के बाद पाँच मिनट जब आप विजुलाइज कर लेते हैं, उसके बाद जाकर आप किसी वॉश बेसिन पे या इस नमक को आप फ्लश आउट भी कर सकते हैं, वॉश बेसिन में जाके अपने हाथ भी धो सकते हैं और पानी को एक दो तीन सेकंड के लिए खुला छोड़ें ताकि पूरा नमक ड्रेन हो जाए। अब बाकी जो कटोरी में नमक है वो आपने पूरा हफ्ता थोड़ा-थोड़ा नमक आपने अपने पोचे में डालना है, यानी कि जब भी घर में मॉपिंग करें इस नमक का इस्तेमाल ज़रूर करें। पूरे पोचे में जब नमक लगेगा तो आप देखिएगा आपके घर में पॉजिटिविटी आएगी और सारी नज़र उतर जाएगी। ये नमक वाले तीन उपाय ज़रूर कीजिएगा। ये करने से आपकी ज़िंदगी में काफ़ी पॉजिटिविटी आएगी और आप खुद भी महसूस करेंगे कि आप बहुत लाइट फील कर रहे हैं। अगर आपने मेरे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकॉन दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि सबसे पहले वीडियो आपके पास पहुंचे। राधे राधे, जय माता दी, जय गुरु जी।